हेलो, आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं Resistance Control Method के बारे में। ये पहला मेथड है जिसके अंदर हम लोग स्पीड को कंट्रोल करने की कोशिश करेंगे वाया चेंजिंग रेजिस्टेंस। चलिए शुरू करते हैं। तो इसके अंदर हमें क्या-क्या चीज़ें सीखने को मिलेंगी। सबसे पहले कहाँ पे ये मेथड यूज़ करना है, ये अपने आप में एक बड़ा क्वेश्चन रहेगा। सेकंड चीज़, इस मेथड के क्या-क्या एडवांटेज हैं और क्या-क्या डिसएडवांटेज हैं, इनके ऊपर हम लोग चर्चा करेंगे। एंड लास्ट चीज़ जो इसमें लेक्चर में सीखने को मिलेगी, कैसे ये मेथड जो था इसने speed-torque curve को अफेक्ट करा। ठीक है, तो पुराने लेक्चर जो इससे पहले के हुए हैं वहाँ पे मैंने स्पीड बता दिया आपको, टॉर्क बता दिया, उनके बीच का रिलेशन, उनके कर्व हम डिस्कस ऑलरेडी कर चुके हैं। Then इससे पहला, इससे जस्ट एक प्रीवियस लेक्चर था, उसके अंदर हमने बेसिक बता दिया था speed control का। ये सारी चीज़ें ऑलरेडी डिस्कस हो चुकी हैं। नाउ अब हम लोग इस लेक्चर में सीखेंगे कि कैसे Resistance Control Method का इस्तेमाल हम लोग करते हैं। तो अगर बेसिक फॉर्मूले की बात की जाए तो जो स्पीड का फॉर्मूला एन होता है मोटर में, वो equal to V T minus का आई ए आर ए होता है। ठीक है, अगर हम शंट मोटर की बात करें, अगर शंट की, ठीक है, शंट मोटर में अपॉन में के इंटू फाइव, क्लियर हो गया। ठीक, अगर अच्छा एक और होता है फॉर्मूला, अगर ये हो गया शंट का, लेकिन अगर सीरीज की बात की जाए, सीरीज मोटर की, तो सीरीज में जो फॉर्मूला होता है वो होता है N equal to V T minus का आई ए आर ए में आर्मेचर का रेजिस्टेंस प्लस सीरीज वाइंडिंग का रेजिस्टेंस जुड़ जाता है, R series divide by K into phi. ठीक, ये हो गया शंट तो फाई शंट, ये हो गया सीरीज तो फाई सीरीज, क्लियर हो गया यहाँ पे। तो ये दो फॉर्मूले मोटर के स्पीड के कैलकुलेशन के लिए यूज़ की जाते हैं। इन्हीं फॉर्मूले में मैंने बताया था आपको प्रीवियस में लेक्चर में कि हम लोग इसमें कंट्रोल कैसे करते हैं, मुझे स्पीड को कंट्रोल करना है। ठीक है, तो speed control में इस मेथड में देखा जाए तो हम लोग रेजिस्टेंस यानी कि ये वाला पार्ट को कंट्रोल करने की कोशिश करेंगे, इसमें ये वाला पार्ट समझ में आ रहा है। तो इस मेथड में हम लोग क्या करेंगे, सबसे सिंपल तरीका है, यानी कि अगर तुम रेजिस्टेंस को इंक्रीज करते हो, अगर कॉन्सेप्ट की बात की जाए इस पूरे मेथड का जो मेन एजेंडा था या मेन कॉन्सेप्ट था, तो अगर हम लोग रेजिस्टेंस को इंक्रीज करते हैं आर्मेचर के कैसे भी करके, तो ऐसे में क्या होगा, ये जो निगेटिव पोर्शन है, यानी कि ये वाला जो पर्टिकुलर पोर्शन है निगेटिव पोर्शन, चाहे ये हुआ चाहे ये वाला हुआ, निगेटिव पोर्शन जो होगा वो राइज हो जाएगा, यानी कि निगेटिव पार्ट जो होगा, निगेटिव पार्ट वो क्या होगा, वो इंक्रीज हो जाएगा। ऐसे में क्या होगा, स्पीड जो होगी वो क्या होगी, रिड्यूस हो जाएगी। समझ में आ रहा है, सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, बहुत ही सिंपल मेथड होता है, कोई दिमाग नहीं लगाना है। अगर आप नेगेटिव पार्ट को इंक्रीज करोगे तो ऑब्वियसली चीज़ें स्पीड क्या होगी, रिड्यूस होने लग जाएगी। बस यही मेथड हम लोग इसमें यूज़ करते हैं स्पीड को कंट्रोल करने के लिए। ठीक, अच्छा इंपॉर्टेंट चीज़ है कि इसके अंदर जो स्पीड की कंट्रोलिंग का जो काम किया जाता है वो बेसिकली हम लोग क्या करते हैं, बिलो बेस स्पीड। ठीक है, बिलो बेस स्पीड बहुत इंपॉर्टेंट, यानी अगर तुमसे पूछा जाएगा कहाँ पे कंट्रोल करोगे तो बिलो बेस स्पीड। ठीक है, अब बेस स्पीड क्या होती है इसको भी समझ लेते हैं। बेस स्पीड होती है यानी कि अगर तुमने, अगर आपने रेटेड वोल्टेज लगाया है, रेटेड वोल्टेज दिया है, ठीक है, और रेटेड करंट दिया है, रेटेड करंट आप दे रहे हो, then उस केस में जो स्पीड होगी एन रेटेड वो हो जाती है हमारी बेस स्पीड। समझ में आ रहा है, यानी कि रेटेड स्पीड जो होगी वो होगी बेस स्पीड। अब अगर ये वाले मेथड की बात की जाए तो इसके अंदर हम लोग एन को क्या कर रहे हैं, रिड्यूस करने की कोशिश कर रहे हैं, तो हम लोग कहाँ यूज काम करेंगे, बिलो रेटेड स्पीड में। यानी कि फॉर एग्जांपल अगर मान लेते हैं आपकी मोटर जो है वो एक, ये अगर मान लेते हैं आपका एन है और ये आपका है टॉर्क, तो हम लोग क्या करेंगे, हम लोग जो बेसिकली काम करेंगे वो इस वाले रीजन में करेंगे। ठीक है, ये हो गया रेटेड, rated speed N rated, ये हो गया एन रेटेड, ये वाली जो लाइन है ये रेटेड स्पीड को दिखा रही है। तो इससे इस इधर बैक वाले पोर्शन में, यानी कि जीरो से एन इक्वल टू जीरो से N equal to rated speed, इनके बीच में हम लोग काम करेंगे। क्लियर हो गया यहाँ पे, इतनी बात समझ में आ गई होगी। तो रेटेड स्पीड पे हम लोग काम करेंगे। आगे चलते हैं। तो अब करते कैसे हैं, तो सिंपल सा तरीका होता है, इसके अंदर हम लोग एक रेजिस्टेंस यूज़ करते हैं, आर एक्सटर्नल रेजिस्टेंस यूज़ करते हैं। ये क्या होता है, ये एक वेरिएबल रेजिस्टेंस होता है, वेरिएबल रेजिस्टेंस। तो वेरिएबल रेजिस्टेंस जब हम लोग पुट करते हैं, ये बेसिकली इसके अंदर रियोस्टेट आपने देखा होगा, प्रैक्टिकल किए होंगे, तो जो रियोस्टेट होता है वो उसी टाइप का होता है, ये रियोस्टेट की तरीके का। तो इसमें हम तो क्या करते हैं, यहाँ से यहाँ पे एक स्लाइडर लगा होता है, इस स्लाइड से हम लोग चेंज करके आर एक्सटर्नल की वैल्यू जो है उसको वेरी करेंगे, ठीक। और जैसे जैसे आर एक्सटर्नल वैल्यू चेंज करोगे उसी हिसाब से स्पीड जो होगी वो चेंज हो जाएगी। अब वो कैसे चेंज होगी तो उसको समझ लेते हैं। तो हम लोग जब आर एक्सटर्नल तुम ऐड करते हो सीरीज सर में आर्मेचर के, आर्मेचर के साथ, तो ऐसे में क्या होता है, फॉर्मूला क्या चेंज हो जाएगा, ठीक है, due to due to usage of, यानी कि अगर आप यूज़ करते हो आर एक्सटर्नल तो एन की जो फॉर्मूला हो जाएगा वो हो जाएगा तुम्हारा वी टी माइनस का आई ए, ठीक है, आर ए प्लस, बड़ा इंपॉर्टेंट आ जाएगा यहाँ पे, R A plus R external. Clear हो गया, बाकी फॉर्मूला सेम रहेगा, divide by K into phi, ठीक। तो हमने क्या करा है, हमने आर एक्सटर्नल ले लिया है और आर एक्सटर्नल को जब ऐड करा है रेजिस्टेंस, तो आर्मेचर रेजिस्टेंस आदि सीरीज में ऐड हो जाएगा और इस तरीके से हमारा सिस्टम बन जाएगा। क्लियर हो गया यहाँ पे। ये हो गया अगर आप शंट मोटर के साथ डील कर रहे हो, शंट के साथ, ठीक है। अगर तुम बात करें हम लोग सीरीज की, तो सीरीज में क्या होता है, अगर फॉर एग्जाम्पल अगर आप सीरीज के साथ डील कर रहे हो सीरीज में, देन एन इक्वल टू, ठीक, वी टी, ठीक, माइनस का आई ए और आर ए था प्लस आर सीरीज वाइंडिंग था प्लस आर एक्सटर्नल आ जाएगा। क्लियर हो रहा है, ये तीनों आ जाएंगे डिवाइड बाई के फाइव। बात समझ में आ रही होगी। तो इसके अंदर हम लोग क्या करेंगे, हम लोग इसमें आपका इंसर्ट कर देंगे आर एक्सटर्नल को। अच्छा याद रखना, आर एक्सटर्नल जो तुम ऐड करोगे, आर एक्सटर्नल जो तुम ऐड करोगे वो किस में करोगे, विद सीरीज करोगे इन या इन सीरीज, विद सीरीज में करोगे आर ए के साथ, यानी कि आर एक्सटर्नल जो है वो सीरीज में ऐड होगा आर ए के। बात समझ में आ रही है। तो आर एक्सटर्नल जब भी तुम ऐड करोगे तो उसे सीरीज में जाके ऐड करोगे। इतना सा सिंपल सा आपको काम करना है। क्लियर हो गया। नाउ अब यहाँ तक ये समझ में आ गई होगी। तो अब क्वेश्चन कैसे आएंगे, क्वेश्चन में जो फॉर्मूला तुम्हें यहाँ से ले जाना है वो है एन टू, यानी कि स्पीड चेंज कितनी हुई डिवाइड बाई एन वन, यानी कि प्रीवियस स्पीड के मुकाबले। तो ये आ जाएगा फॉर्मूला आपका वी टी माइनस का I A R A plus R external. Clear हो रहा है, यानी कि ये एन टू स्पीड कौन सी होगी, वो स्पीड जो तुमने एक्सटर्नल रेजिस्टेंस लगाने के बाद आई है, और एन वन वो स्पीड है विदाउट एक्सटर्नल रेजिस्टेंस, तो वी टी माइनस का आई ए आर ए रहेगा शंट मोटर में।
क्लियर हो गया। तो इस कॉन्सेप्ट, इस कॉन्सेप्ट पे यानी कि ये वाला जो फॉर्मूला है इस पे क्वेश्चन बहुत सारे पूछे जाते हैं एग्जाम्स में, समझ में आ रहा है। बहुत सिंपल, बहुत ईजी क्वेश्चंस होते हैं। तो अगर तुम्हें Resistance control करना है, ठीक, तो उससे आप इस वाले फॉर्मूले से यूज़ कर सकते हो। तो कंक्लूजन क्या निकला कि अगर तुम आर एक्सटर्नल को इंक्रीज करोगे तो इससे क्या होगा, स्पीड जो होगी वो रिड्यूस होती चली जाएगी। कहाँ से रिड्यूस होगी, बिलो बेस स्पीड, यानी कि बेस स्पीड से नीचे की तरफ जाओगे, बिलो बेस स्पीड। समझ में आ रहा है, ये इसकी टैगलाइन है। यानी कि जैसे जैसे तुम रेजिस्टेंस को बढ़ाना शुरू करोगे वैसे वैसे नेगेटिव पार्ट जो है, यानी कि ये वाला जो नेगेटिव पार्ट है ये इसकी वैल्यू बढ़ती चली जाएगी, तो ऑब्वियसली चीज़ें एन की वैल्यू क्या होगी, डाउन होती चलेगी बिलो बेस स्पीड से। केवल सिंपल सा हम लोग इसके अंदर ये यूज़ करेंगे। नाउ बात कर लेते हैं कि स्पीड-टॉर्क कर्व में कैसे अफेक्ट करेगा ये, तो इसको भी समझ लेते हैं। अगर for example this one is the Y axis, ठीक, और ये हमारी अगर एक्स एक्सिस है, एक्स एक्सिस में अगर टॉर्क ले लेते हैं, यहाँ पे स्पीड ले लेते हैं एन, ठीक, और ये तुम्हारी नो लोड स्पीड है सर्टेन। अगर शंट मोटर की बात कर रहे हैं, यहाँ पे शंट मोटर ले ले रहे हैं अगर, ठीक, ये हो गई शंट मोटर, तो ये हो गई उसकी no load speed N naught, ठीक। तो अगर इसकी बात करते हैं यहाँ पे, तो जैसे जैसे तुम अगर आर एक्सटर्नल जीरो रखते हो तो कुछ इसकी स्पीड ये जाती है, अगर R external equal to zero रखते हो, क्लियर हो गया। अब जैसे तुम रेजिस्टेंस बढ़ाते जाओगे तो स्पीड क्या होगी, और तेज़ी से डिप होती चली जाएगी। ये हो गई तुम्हारी आर एक्सटर्नल वन, यानी कि एक रेजिस्टेंस लगाया, अगर तुमने आर एक्सटर्नल रेजिस्टेंस ज़्यादा लगा दिया, ये शुरुआत सब एक ही पॉइंट से होगी क्योंकि नो लोड स्पीड सबकी बराबर होगी, तो ये हो जाएगा आर एक्सटर्नल टू, क्लियर हो गया। जिसमें आर एक्सटर्नल, ठीक है, आर एक्सटर्नल वन जो है वो लेस देन है आर एक्सटर्नल टू से। तो देखो यहाँ पे तुम देख सकते हो, ये एक पर्टिकुलर वैल्यू ले लेते हैं टी एल, यानी कि लोड टॉर्क, ठीक है, लोड टॉर्क हो गया, ठीक, समझ में आ रही होगी, ठीक। तो load torque, same load torque पे अगर ये सेम लोड टॉर्क की अगर बात कर लें तो अगर तुमने कोई रेजिस्टेंस नहीं, for example this one is the, ये अगर no load speed for example ले लेते हैं 200 आरपीएम है, ठीक है, 200 आरपीएम ये नो लोड स्पीड है, एग्जांपल ले लेते हैं, ठीक। तो जै अगर तुमने कोई एक्सटर्नल रेजिस्टेंस नहीं लगाया हुआ है तो लोड जैसे जैसे आप शंट मोटर बढ़ाना शुरू करोगे तो उसकी स्पीड जो होगी थोड़ी सी डाउन होते हुए आएगी, और वो डाउन होते हुए फॉर एग्जांपल आ जाती है आपकी 190, ठीक है। लेकिन जैसे तुम आर एक्सटर्नल लगा दोगे, रेजिस्टेंस ऐड करना शुरू करोगे, तो सेम लोड टॉर्क पे देखो लोड टॉर्क कांस्टेंट है, यानी कि एक उतनी ही लोड पे स्पीड कितनी हो जाएगी, अब अब देखो इसकी स्पीड डाउन होते होते कितनी आ गई, 150 आ गई, ठीक है। और एक्सटर्नल रेजिस्टेंस ऐड करोगे तो और कम हो जाएगी स्पीड सेम लोड टॉर्क पे, अब कितनी हो जाएगी, 130 या 120 हो जाएगी स्पीड डाउन। तो जैसे जैसे रेजिस्टेंस की वैल्यू यहाँ से तुम्हें दिख रहा होगा, जैसे जैसे आप आर एक्सटर्नल की वैल्यू को राइज करते चले जाओगे उसी तरीके से जो टी एल पे मिलने वाली स्पीड है, यानी कि लोड टॉर्क पे मिलने वाली जो स्पीड है वो क्या होगी, डाउन होती चली जाएगी। एन ये हो गई एन लोड, तो एन लोड की जो स्पीड है वो क्या होगी, डाउन होती चली जाएगी। पहले यहाँ ज़्यादा थी, ये मान लेते हैं एन वन थी, ये एन टू थी, ये एन थ्री थी, ठीक है। तो आर ये तो अगर ये केस है यानी कि एक्सटर्नल टू ज़्यादा है तो एन थ्री सबसे कम होगी, उससे ऊपर एन टू होगी, उससे ऊपर एन वन होगी, सेम लोड पे for T L, load torque T L के लिए। समझ में आ गया होगा, बहुत सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, आपको सिंपली रेजिस्टेंस ऐड करना है सीरीज में और आपका आंसर सही आ जाएगा। ठीक, क्लियर हो गया। नाउ एडवांटेज की अगर बात कर लें इस मेथड के एडवांटेज की, एडवांटेज सबसे अच्छा मेथड क्या है, एडवांटेज क्या है, बहुत ही ज़्यादा सस्ता मेथड है, यानी कि तुम्हारा क्या है, चीप मेथड है। चीप है क्यों? क्योंकि केवल तुम्हें एक रियोस्टेट चाहिए और उसको तुम यूज़ करके ईजिली आप speed control पा सकते हो। अगर आपको ज़्यादा स्पीड चाहिए तो रेजिस्टेंस कम रखो रियोस्टेट का रेजिस्टेंस, ठीक, और अगर तुम्हें कम स्पीड चाहिए तो रेजिस्टेंस बढ़ा दो। तो एक तो बहुत चीप है, ठीक है, समझ में आ रहा होगा। दूसरी बात, दूसरा एडवांटेज इसका क्या है कि मोटर जो होती है इसके अंदर extremely low, extremely, extreme low speed पे चल, चला सकते हो, यानी कि अगर तुम ये Resistance Control Method का इस्तेमाल करते हो तो अपनी मोटर को बहुत ही लो स्पीड पे चला सकते हो। बात समझ में आ रही है? जैसे कि फॉर एग्जांपल दो वन नाइन्टी था, यहाँ पे देखो वन नाइन्टी था और तुम उसे नीचे करते चलेगा वन ट्वेंटी आ गया। अगर मान लेते एक रेजिस्टेंस और बढ़ा देते, अगर एक रेजिस्टेंस और एक्सटर्नल ऐड करोगे तो ये और डाउन हो जाएगा, यहाँ तक आ गया। For example this one is eighty. तो देखो तुमने 200 की जो मोटर थी उससे केवल रेजिस्टेंस की वैल्यू बढ़ा बढ़ा के उसे 80 तक ला सकते हो और नीचे भी ले जा सकते हो। तो एक्सट्रीमली लो स्पीड पे भी मोटर को ऑपरेट कर सकते हो केवल रेजिस्टेंस ऐड करके सीरीज में। समझ में आ गया। नाउ बात कर लेते हैं disadvantages की कि भाई इसके साथ डिसएडवांटेज क्या है। तो बहुत कॉमन सी चीज़ है। पहली चीज़ है इसके अंदर एक एफिशिएंसी बहुत पुअर होती है इसकी। क्यों? क्योंकि ऑब्वियस सी चीज़ है, एफिशिएंसी क्या होती है, पावर लॉस पर डिपेंड करती है। और जो तुम्हारी मोटर है इसके अंदर क्योंकि तुमने रेजिस्टेंस यूज़ किया है, रेजिस्टेंस, तो रेजिस्टेंस क्या करता है, रेजिस्टेंस को जब तुम इंक्रीज करोगे तो इससे क्या होता है, आई स्क्वायर आर लॉस बढ़ जाएंगे, और आई स्क्वायर आर लॉस बढ़ेंगे तो क्या होगा, पावर जो एफिशिएंसी होगी वो डाउन हो जाएगी, क्योंकि आप लॉसेस बढ़ा रहे हो। रेजिस्टेंस के अक्रॉस अगर तुम एनर्जी को वेस्ट कर रहे हो तो ऑब्वियस सी चीज़ है आप क्या कर रहे हो, लॉसेस को इंक्रीज कर रहे हो। समझ में आ रहा है? देखो एक चीज़ हमेशा याद रखना, जो बहुत बेसिक सी चीज़ है, अगर मैकेनिक्स की बात की जाए, कोई अगर देखो फॉर एग्जांपल अगर कोई व्हील घूम रहा है और तुम्हें उसकी स्पीड को डाउन करना है तो उसकी एनर्जी यानी कि जो व्हील की जो काइनेटिक एनर्जी है, देखो यहाँ से समझो इस बात को, बहुत बेसिक सी चीज़ है फिजिक्स की, कि अगर कोई व्हील है जो कि घूम रहा है तो उसके अंदर कुछ काइनेटिक एनर्जी है, अगर तुम्हें इसकी स्पीड जो है एन उसको डाउन करना है तो तुम्हें ये जो काइनेटिक एनर्जी है इसे कहीं ना कहीं वेस्ट करवाना पड़ेगा, ठीक है, इसे कहीं वेस्ट करवाना पड़ेगा। क्लियर हो रहा है? ठीक, तो या तो इनपुट में चेंज कर दो या फिर इस एनर्जी वेस्ट। तो देखो ये जो एनर्जी है इस केस के अंदर यानी Resistance control में हम लोग ये एनर्जी कहाँ वेस्ट करवाते हैं, अक्रॉस रेजिस्टेंस। तो इसके अंदर ये जो काइनेटिक एनर्जी है इसको हम लोग वेस्ट करवा रहे हैं अक्रॉस रेजिस्टेंस, और ये जो रेजिस्टेंस के अक्रॉस जो एनर्जी वेस्ट हो रही है इसी की वजह से उसकी स्पीड जो है वो डाउन हो जा रही है। समझ में आ रहा है? इस मेथड में ऐसा कर रहे हैं हम लोग। तो क्या कर, तो क्यों? क्योंकि देखो आई स्क्वायर आर लॉस में क्या हो रहा है, एनर्जी डिसिपेट हो रही है, तो ये जो एनर्जी डिसिपेट हो रही है ये कहाँ से आएगी, ये काइनेटिक एनर्जी होगी, इससे रिड्यूस कर लेंगे हम लोग। क्लियर हो रहा है यहाँ पे? तो वोल्टेज ही इतना नहीं पहुंचेगा तो जितनी एनर्जी दे रहे थे वो कम पहुंचेगी, तो काइनेटिक एनर्जी ऑब्वियसली उसकी रिड्यूस हो जाएगी। ठीक है, तो ये चीज़ समझ में आ गई होगी। आगे चलते हैं। तो एक डिसएडवांटेज तो ये हो कि एफिशिएंसी बहुत पुअर होती है, ठीक। दूसरी बात अगर बात की जाए तो ये इसका जो स्पीड रेगुलेशन है, स्पीड रेगुलेशन, स्पीड रेगुलेशन वो क्या होता है, काफ़ी पुअर होता है, पुअर स्पीड रेगुलेशन। समझ में आ रहा है? स्पीड रेगुलेशन पुअर होने का क्या मतलब है, जैसे एक होता है स्मूथली नहीं होता है, जैसे यहाँ पे स्पीड आ रही है आपकी 200, आपने रेजिस्टेंस ऐड करा तो अब आ गई आपकी 180 आ गई, और करा तो 150 आ गई, लेकिन 200 से 180 के बीच में देखो कोई भी स्पीड रेगुलेशन नहीं आ रही, तो स्टेप में चेंज हो रहा है, क्लियर हो रहा है यहाँ पे। तो पुअर स्पीड रेगुलेशन है, प्लस स्पीड तुम इसमें राइज अप नहीं कर सकते हो, यानी कि लो, बिलो, बिलो बेस स्पीड पे ही केवल काम कर रहा है ये, ठीक है। यानी कि अगर तुम्हें मान लो अपनी गाड़ी की स्पीड बढ़ानी है अब बेस स्पीड, तो वो इस मेथड से नहीं जा सकते। तो इसीलिए क्या होता है कि लिमिटेड जगह होती है जिसमें आप स्पीड को कम कर सकते हो, एक पर्टिकुलर वैल्यू रेंज के अंदर ही स्पीड को चेंज करा सकते हो, तो इसीलिए इसका स्पीड रेगुलेशन काफ़ी पुअर होता है, ठीक। समझ में आ गया होगा। तो I hope ये लेक्चर आपको समझ में आया होगा। बहुत सिंपल सा लेक्चर था, बहुत इजी टॉपिक है Resistance Control Method. हमने करा क्या है, सिंपली ये जो फॉर्मूला था, हमें स्पीड को कम करना है अगर बेस के, तो हम ये मेथड यूज़ करेंगे। हम क्या करेंगे, रेजिस्टेंस की वैल्यू आर्मेचर के साथ जो रेजिस्टेंस है उसकी वैल्यू बढ़ा देंगे। वो कैसे बढ़ाओगे, एक एक्सटर्नल रेजिस्टेंस को ऐड करके, जैसा कि मैंने यहाँ करा आर एक्सटर्नल ऐड करके रियोस्टेट से। और जब आप रेजिस्टेंस को इंक्रीज करोगे तो उससे क्या होगा, आपकी आ, जो वैल्यू है स्पीड की वो क्या होगी, बिलो नीचे चली जाएगी अगर एक्सटर्नल रेजिस्टेंस बढ़ाओगे, ठीक है। जैसा कि इस कर्व में बताया, जैसे जैसे आप रेजिस्टेंस की वैल्यू बढ़ाना शुरू करोगे एक्सटर्नल, वैसे वैसे स्पीड जो होगी वो डाउन होती चली जाएगी, ठीक, ओके। उसके बाद हमने एडवांटेज देखे तो दो एडवांटेज हैं, एक तो बहुत सस्ता है और लो स्पीड तक चला सकते हो, मतलब खूब स्पीड को तुम लो कर सकते हो केवल रेजिस्टेंस चेंज करने से। लेकिन डिसएडवांटेज क्या है, एफिशिएंसी बहुत पुअर है, पावर लॉस काफ़ी ज़्यादा होगा, स्पीड रेगुलेशन भी काफ़ी पुअर है, ठीक। I hope ये समझ में आया होगा। इसके बाद नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग बात करेंगे डिफरेंट टाइप्स ऑफ वोल्टेज, ये स्पीड रेगुलेशन किससे, वोल्टेज कंट्रोल से, और एक है फ्लक्स कंट्रोल से, ठीक। तो इन दो मेथड को हम लोग डिटेल में अगले लेक्चर में टैकल करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।